नमस्कार दोस्तों, welcome to study IQ judiciary. दोस्तों, अगर हम Ministry of Road and Transport की रिपोर्ट्स की बात करें तो उनके अकॉर्डिंग हर साल भारत में लगभग 3,50,000 से ज़्यादा एक्सीडेंट्स होते हैं। इन एक्सीडेंट्स में लगभग 1,25,000 से ज़्यादा लोगों की जान जाती है और लगभग 4 लाख लोग हर साल इन रोड एक्सीडेंट्स में घायल हो जाते हैं। अक्सर ये भी देखा जाता है दोस्तों कि जब कभी किसी की गाड़ी से एक्सीडेंट हो जाता है तो वो व्यक्ति डर के मारे वहां से ऑन the spot जो है वहां से भाग जाते हैं, जो कि अपने लिए ही और ज़्यादा लीगल प्रॉब्लम्स को इनवाइट करते हैं। आज के अपने इस सेशन में हम हमारे लीगल एक्सपर्ट मिस्टर अभिषेक शर्मा से समझेंगे कि जब कभी किसी की गाड़ी से कभी एक्सीडेंट हो जाए तो ऐसे सर्कमस्टांसेस में उन्हें किस तरह से बिहेव करना चाहिए, और साथ ही जानेंगे कि एक्सीडेंट होने के बाद लीगल प्रक्रिया क्या रहती है, लीगल प्रोसीडिंग्स क्या होती हैं, insurance का क्लेम किस तरह से लिया जाता है, ये सभी मुद्दों पर आज हम चर्चा करेंगे। अपनी डिस्कशन को शुरू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि studyiq लेकर आया है study IQ judiciary smart courses, ऐसे कोर्सेज जिनमें आपको लगभग 15 स्टेट्स के लोकल लॉज प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, सभी major and minor laws provide कराए जा रहे हैं, साथ ही में टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जाती हैं और हर हफ्ते आपके लिए लाया जाता है लाइव डाउट का मेंटोरशिप सेशन। आप इन कोर्सेज का बेनिफिट उठा सकते हैं। आपके लिए studyiq साथ ही में लेकर आया है फ्लैश सेल, जिसमें आप CHANDJUD चांद जुड का ये जो कोड है ये अप्लाई करके बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पर इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। चलिए अपनी डिस्कशन को शुरू करते हैं। Welcome mister Sharma.
Thank you sir.
Sir, सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि मान लीजिए एक व्यक्ति गाड़ी लेकर जा रहा है, उसकी गाड़ी से रोड पर चलते हुए पेडेस्ट्रियन को हिट हो जाता है, यानी कि उसका एक्सीडेंट हो जाता है। ऐसे सर्कमस्टांसेस में जो ड्राइवर है, जो गाड़ी चला रहा था, उसकी क्या प्रायोरिटी होनी चाहिए और इसके बाद क्या लीगल प्रोसीडिंग्स होंगी?
देखिए, सबसे पहले तो इंश्योर करना चाहिए कि जो विक्टिम है पेडिस्ट्रियन, उसको फर्स्ट एड प्रोवाइड की जाए नियर बाई हॉस्पिटल में। जैसे ही व्यक्ति विक्टिम को हॉस्पिटल ले जाया जाता है तो वहाँ पर डॉक्टर जो हैं उस व्यक्ति की टेक केयर करते हैं, फर्स्ट एड प्रोवाइड करते हैं और अगर मामला सीरियस है तो नेसेसरी अरेंजमेंट्स करते हैं। इसकी सूचना तुरंत पुलिस को भी दी जाती है। पुलिस के वहाँ पहुँचने के ऊपर इसके लिए एमएलसी एक इशू की जाती है। एमएलसी का मतलब होता है मेडिको लीगल केसेस, यानी ऐसे केस जिसमें लीगल इन्वॉल्वमेंट नेसेसरी है। इसके बाद तुरंत पुलिस इस मामले से जुड़ी हुई इंफॉर्मेशन की बाबत एफआईआर, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट दर्ज करती है अंडर सेक्शन 154 ऑफ सीआरपीसी। इसके बाद पुलिस जो है स्पॉट पर जाती है, साइट मैप तैयार करती है और जो अक्यूज्ड है अगर वो पुलिस की कस्टडी में है तो उसका मेडिकल किया जाता है। और चूंकि यह एक बेलेबल ऑफेंस है अंडर सेक्शन 279 ऑफ आईपीसी, जो कि बात करता है रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग, तो उसको बेल तुरंत दे दी जाती है।
ओके,
अगर पेडिस्ट्रियन की डेथ हो जाती है तो इस पे चार्ज जो पुलिस लगाती है वो है section 304A causing death by negligent act.
हाँ,
और अगर सिंपल इंजरी होती है तो इस सेक्शन लगता है 337 causing simple injury through negligency. And अगर ग्रीवियस हर्ट होता है तो सेक्शन लगता है 338 which talks about causing grievous hurt through negligence.
Okay, so आपने बताया कि अगर कभी किसी का एक्सीडेंट होता है तो उसमें जो सबसे पहले तो विक्टिम को ही बचाना प्रायोरिटी होनी चाहिए, उसके बाद जो है एफआईआर दर्ज करती है पुलिस। एंड आपने वो सभी सेक्शंस या सभी धाराएं भी गिनवाई जिनके तहत मामला दर्ज किया जाता है ड्राइवर पर। सर ये तो एक बात हो गई, हम बात करते हैं insurance claim की। क्या वो इसी एफआईआर के तहत हमें मिल जाएगा या उसके लिए कोई अलग प्रक्रिया यहाँ पर मोशन में आती है?
देखिए, एफआईआर के तहत तो आपने क्राइम को रिपोर्ट करा दिया, इसके एफआईआर के तहत एक ट्रायल चलता है बिफोर the concern magistrate. एक पैरेलल प्रोसीडिंग आप इनिशिएट करते हैं under section 166 of Motor Vehicle Act by filing an application for seeking compensation before Motor Accident Claims Tribunal, जो कि section 165 of Motor Vehicle Act के तहत एस्टैब्लिश की जाती हैं। और उनके तहत आप एप्लीकेशन जब दर्ज करते हैं अपनी MACT tribunal जिसको हम कहते हैं, तो उसके तहत जो कोर्ट होती है MACT court, जो कि प्रिजाइड करते हैं एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज लेवल ऑफिसर्स, वो नोटिस इशू करते हैं कंसर्न इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स को। कंसर्न इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर कोर्ट में आकर डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट दायर करते हैं, जिसको नॉर्मल पार्लेंस में हम डार कहते हैं। उसके तहत जो पुलिस को डार के तहत कोर्ट नोटिस इशू करती है ऑफेंडिंग व्हीकल के ओनर को, ड्राइवर को, और अगर व्हीकल इंश्योर्ड है तो इंश्योरर को। जो मैजिस्ट्रेट की प्रोसीडिंग है और जो MACT की प्रोसीडिंग है, दोनों पैरेलल चलती हैं, दोनों के वर्डिक्ट एक दूसरे पे बाध्य नहीं होते हैं। और जो प्रोविजंस हैं एविडेंस एक्ट और सिविल प्रोसीजर कोड के, तो they are strictly not applicable on the proceedings of MACT tribunals.
Okay, so आपने बताया कि MACT में एक अलग से प्रोसीडिंग यहाँ पर शुरू होती है, जहाँ पर एक एप्लीकेशन लगाई जाती है, उसके बाद जो वहाँ के जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो पुलिस को बुलाते हैं, पुलिस से DAR की जो रिपोर्ट होती है वो तलब करते हैं और उसके साथ ही ये पैरेलल मामला चलता रहता है। सवाल ये है कि मान लीजिए ड्राइवर ने जिसने एक्सीडेंट किया, क्या वही MACT में जाएगा या फिर जो विक्टिम है उसकी तरफ से MACT को रुख किया जाएगा?
देखिए, जो जिसको क्लेम चाहिए वो जाएगा, विक्टिम जा सकता है, ड्राइवर के ऊपर भी प्रतिबंध नहीं है। अगर वो insurance पॉलिसी के अनुरूप पाया जाता है एंटाइटल्ड, तो वह भी जा सकता है, उस पर कोई बार नहीं है।
ओके, सो आपने बताया कि ड्राइवर भी जा सकता है, विक्टिम भी जा सकता है। मान लीजिए ड्राइवर जो है ड्रिंक एंड ड्राइव कर रहा था, यानी कि उसने उस समय शराब का सेवन किया हुआ था जब वो गाड़ी चला रहा था, तो ऐसे केसेस में क्या होगा? क्या वो ड्राइवर जा सकता है उस MACT में?
देखिए, इस स्थिति में तो पॉलिसी का वायलेशन होता है। इस स्थिति में ड्राइवर जो खुद ही एक ऑफेंडर है वो कैसे वो नहीं जा सकता है, मगर जो विक्टिम है वह अवश्य जा सकता है। इन स्थिति में insurance कंपनीज जो होती हैं वो एक क्लेम लेती हैं कि ये पॉलिसी का वायलेशन है और हम इस क्लेम को पे करने के लिए लायबल नहीं है, परंतु यह एक सोशल वेलफेयर लेजिस्लेशन है और कोर्ट्स की प्रोनाउंसमेंट ऐसी आई है कि even if there is a violation of policy conditions, insurance company is still held liable to pay the compensation to the victim, क्योंकि ये victim specific legislation है। इसके तहत हालांकि insurance कंपनी को रिकवरी के राइट्स दे दिए जाते हैं कि वह ड्राइवर या ओनर से उस क्लेम को रिकवर कर सके।
ओके, सो आपने कहा कि अगर ड्राइवर की गलती भी है उसके बावजूद भी विक्टिम का जो अधिकार है, यानी कि जो यहाँ पर घायल हुआ है व्यक्ति, जो पेडेस्ट्रियन है, उसका अधिकार नहीं खत्म होता है, उसे क्लेम मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने एंड अलग जो कोर्ट्स है उन्होंने अलग अलग कोर्ट्स ने कहा है। और आपने साथ में ये कहा कि insurance कंपनी को ऐसी सिचुएशन में एक अधिकार मिल जाता है कि वो या तो ड्राइवर से या जो गाड़ी का ऑनर है उससे रिकवरी कर सकती है। तो ये तो हमने सिचुएशन देखी मिस्टर शर्मा जहां पर एक गाड़ी थी, दूसरा जो है पेडेस्ट्रियन था। ऐसी सिचुएशन जहां पर मान लीजिए एक गाड़ी है, कार है, और दूसरा जो है बाइक है, गाड़ी का और बाइक का, कार और बाइक का एक्सीडेंट हो जाता है, ऐसे में जो कार का insurance कंपनी है क्या वही बाइक का insurance देगी या फिर बाइक का जो insurance कंपनी है वो उसकी भरपाई करेगा?
देखिए, दो insurance कंपनी आ जाती है तो ये मामला इक्विटी से जुड़ जाता है। तो इसमें कोर्ट्स का ऐसा कहना है कि जो बाइक वाला है उसको बाइक से जुड़े हुए नुकसान के लिए वह अपनी insurance कंपनी से ले। अगर सपोजिटली insurance उसका नहीं है या उसके सम अश्योर्ड से ज़्यादा एक्सीड करता है उसका क्लेम, तो उस स्थिति में ऑफेंडिंग व्हीकल का insurance कंपनी पे करती है। तो ये केस टू केस वरी करता है।
ओके, सो आपने बताया कि अगर दो व्हीकल्स का एक्सीडेंट हो रहा है तो दोनों व्हीकल्स अपनी अपनी कंपनीज पर क्लेम डालते हैं। वो क्रॉस क्लेम जब होता है, जब एक व्हीकल जो जिसका एक्सीडेंट हुआ उसका क्लेम ज़्यादा है लेकिन सम एश्योर्ड कम है। चलिए, ये हमने यहाँ पर जाना दोस्तों कि किस तरह से दोनों प्रोसीडिंग्स पैरेलल चलती हैं और आपका क्लेम किस तरह से जो है मोटर व्हीकल्स एक्ट में आपको मिलता है। अगर हम इसी से जुड़ी हुई बात करें मिस्टर शर्मा, तो अगर एक बड़ा व्हीकल है और एक छोटा व्हीकल है, इसमें क्या हमेशा कहा भी जाता है कि गलती बड़े व्हीकल वाले की ही मानी जाती है, ये क्या मुद्दा है?
जैसा कि आपने कहा कि एक प्रिजम्पशन है कि गलती हमेशा बड़े व्हीकल वाले की ही मानी जाती है। कोर्ट्स भी इस प्रिजम्पशन को ड्रॉ करती हैं, बट ये रिवर्टेबल प्रिजम्पशन है जो कि केस टू केस बेसिस करती हैं। अगर जो ऑफेंडिंग साइड है, अक्यूज्ड की साइड है, डिफेंस की साइड है, वो अगर कोजेंट एविडेंस प्रस्तुत करे कि कोर्ट के समक्ष कि ऐसा नहीं है, तो कोर्ट उसको मानने के लिए बाध्य भी है। तो ये presumption is not a presumption of law but it is a presumption of fact.
Okay
तो जो when the facts come then presumptions go away.
Okay, so यहाँ पर ये जो अक्सर कहा जाता है कि बड़े व्हीकल की गलती मानी जाएगी, ये रिबटेबल है। अगर जो बड़े व्हीकल का ऑनर है या जो ड्राइवर है वो ये सबूत दे सकता है कि भाई मेरी गलती नहीं थी, छोटे जो साधन वाले थे उन्हीं की गलती थी, उनकी गलती की वजह से एक्सीडेंट हुआ, तो ऐसे में उनकी जो लाइबिलिटी है वो कम हो सकती है या ख़त्म भी हो सकती है। तो अक्सर दोस्तों हम इसमें देखते भी हैं कि आजकल जो है बड़े शहरों में तो खासकर ये ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा चल चुका है कि लोग अपनी गाड़ियों में आगे और पीछे कैमरास भी लगाना शुरू कर दिए हैं। उसका भी वन ऑफ the reasons यही सामने आता है कि आप अपने आप को सेफ रखना चाहते हो, कभी गलती से कोई एक्सीडेंट हो भी जाए तो वहाँ पर आप अपने आप को ये एविडेंस अपने पास रखना चाहते हैं। तो ये हमने बात की मिस्टर शर्मा की एक तरफ हमारी लीगल प्रोसीडिंग चलती रहेगी, एफआईआर हुई, दूसरी तरफ हमने क्लेम प्रोसीडिंग चलाई। ऐसे में कई बार हम देखते हैं कि कुछ लोग एक्सीडेंट करने के बाद वहां से भाग जाते हैं, हिट एंड रन के जो मामले होते हैं, ऐसे लोगों के लिए वहां पर क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं और किस तरह से अगर वो ना भागते उससे वो डिफरेंट कंसिक्वेंसेस हो जाते हैं जहां पे वो भाग जाते हैं।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट काफ़ी बारी ये कह चुकी है कि फर्स्ट जो प्रायोरिटी होनी चाहिए इस तरह के मामले में वो होनी चाहिए विक्टिम की सिक्योरिटी इंश्योर करना। आप पहले ही ऑफेंडर हैं और ऊपर से आपने विक्टिम को उसके हाल पर छोड़ दिया, तो ये आपने एक और गलती कर दी। That means you have first you have committed an offence, then you have omitted to take care of that person, means that is another offence. तो इसके बाबत एक प्रिजम्पशन ड्रॉ होती है that there must have been very guilty mind of the accused person, जिसके तहत उसने ऐसा कृत्य किया है। इसके लिए एक बॉम्बे हाई कोर्ट का वर्डिक्ट आया था सलमान सलीम खान वर्सेस स्टेट का, जिसमें यही आरोप लगाया गया था, परंतु उस केस के फैक्ट के अनुसार उसमें जो अक्यूज थे उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया था। परंतु इस तरह के मामले में देखिए नॉलेज इम्प्यूट की जाती है दैट अगर आप ड्रंकन ड्राइविंग कर रहे हैं then that means you had some knowledge कि ये आपका जो एक्ट है that could cause severe consequences which can amount to death of some person. So इस तरह के केसेस में 304(2 का जो चार्ज है वो भी लगाया जा सकता है।
सो अगर आप ड्रिंक एंड ड्राइव कर रहे हैं तो यहाँ पर उसके जो कंसिक्वेंसेज आप कह रहे हो कि 304(2) में भी यहाँ पर फॉल करेगा।
जी
तो ये हमने बात की दोस्तों कि किस तरह से जब एक्सीडेंट होता है हमारा बिहेवियर होना चाहिए। So basically what we are saying is कि हमें भागना वहाँ से बिल्कुल नहीं चाहिए।
जी।
एक चीज़ और यहाँ पर जो निकल कर आती है वो ये कि कई बार हम देखते हैं कि एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट जिसने किया वो तो भाग गया, जो बाकी लोग हैं वो भी उस विक्टिम को हेल्प करने से डरते हैं, क्योंकि उनके मन में ये हमेशा डर बना रहता है कि हम कोर्ट कचहरी के इस उसमें झंझट में नहीं जाना चाहते, हमें पुलिस बुलाएगी बार बार।
जी।
उस सिचुएशन में क्या आप कहना चाहेंगे?
इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस जारी करी हैं जिसको गुड समैरिटन लॉ कहा जाता है, और सुप्रीम कोर्ट ने यह क्लैरिफाई कर दिया है कि अगर कोई व्यक्ति इस तरह किसी विक्टिम को अस्पताल पहुंचाया जाता है तो पुलिस ना तो उस व्यक्ति की आइडेंटिटी के बारे में पूछेगी, ना ही उस व्यक्ति से उस मामले से जुड़े कोई भी मुद्दा कुछ पूछ सकती है। उस व्यक्ति का काम केवल इतना है कि वह विक्टिम को अस्पताल तक पहुंचा दे, जिससे कि विक्टिम की मेडिकल जांच की जा सके, that's it.
Okay.
उसके ऊपर कोई लीगल झंझट नहीं आएगा।
सो इसे हमने कहा गुड समैरिटन लॉ, जो कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से लाई गई जो ये वर्डिक्ट थी, उसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस दी थी। सो दोस्तों, एक बात तो क्लियर है कि अगर आपको कोई एक्सीडेंट विक्टिम दिखता है, आप उसकी मदद ज़रूर करें, सिर्फ इसलिए कि हमें पुलिस के चक्कर में नहीं जाना है या फिर पुलिस हमें बार बार बुलाएगी, इससे डरकर हमें विक्टिम को नहीं छोड़ना चाहिए, हमें उनकी मदद करनी चाहिए। तो ये आपने हमें बताया मिस्टर शर्मा कि किस तरह से हमें विक्टिम को छोड़कर नहीं जाना चाहिए। एक आखिरी सवाल मैं आपसे यहाँ पे पूछना चाहूँगा कि अगर कभी कंपनसेशन डिसाइड करनी होती है कोर्ट को, जब MACT के सामने कोई केस गया, वहाँ पर कंपनसेशन जो डिसाइड होती है वो किन किन फैक्टर्स के बेसिस पर कंपनसेशन डिसाइड की जाती है?
देखिए, क्वांटम ऑफ कॉम्पनसेशन के लिए कुछ सेटल जुडिशियल प्रिंसिपल्स हैं और रिसेंटली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने प्रणय सेठी की एक जजमेंट पास करी थी और इसके बाबत काफ़ी जजमेंट्स पहले भी आ चुकी हैं और वक्त ब वक्त आती ही रहती हैं। तो कुछ पैरामीटर्स होते हैं। अगर व्यक्ति की एज अगर डेथ हुई है तो व्यक्ति की एज सबसे पहले डिटरमाइन की जाती है, उसकी एज किस स्पेक्ट्रम 21 to 30 है या 31 to 40, some like this. इसके बाद ये देखा जाता है कि व्यक्ति की आय कितनी थी, उसके बाद आय में उस व्यक्ति के खर्चे कितने थे, घर के सदस्य कितने थे, क्योंकि डिडक्शंस लगाई जाती है। तो पहले मल्टीप्लायर लगाया जाता है एज का, उसके ऊपर एज में कितनी बढ़ोतरी इंक्रीमेंट हो सकता था। इसके बाद घटोतरी की जाती है कि इस आमदनी के खर्चे भी तो होंगे, तो वो खर्चे भी जोड़े जाते हैं। तो इसके बाद जो माइनस करने के बाद एक फिगर आता है। इसके अलावा व्यक्ति के ऊपर खर्च किया गया मेडिकल कॉस्ट, हॉस्पिटलाइजेशन कॉस्ट, इसके अलावा जो व्यक्ति के जो नियर एंड डियर वंस ने अपना एक व्यक्ति खोया है उसके लिए लव एंड अफेक्शन का एक टोकन कॉम्पनसेशन दिया जाता है। Let me tell you that we do not have the concept of blood money, but courts as a mark of respect to your dear one एक टोकन कॉम्पनसेशन सिर्फ देती हैं। इसके साथ कोर्ट्स फ्यूनरल कॉस्ट भी प्रोवाइड करती हैं आपको।
ओके
तो ये सब है डेथ के केसेस में। अगर इंजरी के केसेस हैं तो आपकी हॉस्पिटलाइजेशन और मेडिकल कॉस्ट, आप अगर कार्य करते थे तो कितने दिन आपके उस वजह से बर्बाद हो गए जिसके लिए आप कार्य नहीं कर सके, वो वाली कॉस्ट, और इसके अलावा आपकी स्पेशल डाइट के कॉस्ट, इसके अलावा भी अगर कुछ इंसिडेंटल कॉस्ट हैं तो वो भी आपको दिए जाते हैं।
ओके, तो ये हमने जाना दोस्तों कि किस तरह से कंपनसेशन को डिसाइड किया जाता है। इस पूरी चर्चा से जो एक बात सामने निकल कर आती है वो ये कि हमें सावधानी से गाड़ी चलानी चाहिए। हमें अगर रोड पर चलना भी है तो भी सावधानी से ट्रैफिक नियमों का पालन करते हुए चलना चाहिए, और अगर कभी एक्सीडेंट हो भी जाए तो वहाँ से भागना तो बिल्कुल नहीं चाहिए। उस एक्सीडेंट की अगर आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी आती है तो अकॉर्डिंग टू लॉ आपको वहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेकर पूरी कानूनी प्रक्रिया में सहयोग करना चाहिए। I hope कि आपको आज के इस सेशन से फ़ायदा मिलेगा। अगले डिस्कशन में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day. Thank you.